सिंगरौली जिले के सजहर घाटी में 200 मीटर NH उनचालीस रोड घसी हुई है। कई घंटों छोटे बड़े वाहन जाम में फंसे रहते हैं। हम आपको बता दें कि 10 सालों से बन रही नेशनल हाईवे उनचालीस लगभग आज तक पूरी नहीं हो पाई है। इस हाईवे पर कई डेंजर जोन बन चुके हैं और इस खतरनाक हाईवे पर जान जोखिम में रखकर प्रतिदिन हजारों यात्री वाहन और कमर्शियल वाहन सफर करने को मजबूर हैं। लेकिन वर्तमान निर्माण कार्य कर रहे कंपनी हाईवे के इन डेंजर जोन को सही करने में कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। उसी का खामियाजा जनता को भुगतना पड़ रहा है। सजहर घाटी पर इस हाईवे का करीब 200 मीटर हिस्सा घसा हुआ है। हाईवे जाम हो गया है। इस हाईवे पर यात्रा कर रहे हजारों यात्री, बड़े छोटे वाहन कई घंटों इस जाम में फंसे रहे। कई घंटों बाद निर्माण कार्य कर रहे कंपनी तिरुपति बिल्डिकॉन और एमपीआरडीसी के कर्मचारी मौके पर पहुंचे, जहां सुधार कार्य हुआ, लेकिन यात्रियों को कई घंटों तक इंतजार करना पड़ा। यात्री काफी परेशान हुए। वर्तमान समय में हाईवे निर्माण कर रही तिरुपति बिल्डिकॉन कंपनी पहले से बनी हुई है। पहले से बनी हुई हाईवे पर डामर लेप कर बिल भुगतान में लगी है और उसका ध्यान इस हाईवे के डेंजर जोन पर नहीं जा रहा है।